तो जी आज उदैपूर में दिखाएंगे आपको उदैपूर की सान जो है बड़ा पाव भई बड़ा पाव तो आपने खाया होगा लेकिन यहां पर जो बड़ा पाव मिलता है वो मिलता है चाज के साथ में और आप देख सकते हैं पीछे एक बटी सी लगी हुई है जिसने हम और इस बटी में क्या बनाते हैं आपको दिखाएंगे और पहले आप एक बार इनका रेट चेक कर लिए बड़ा पाव आपको मिलेगा यहां पर खाने के लिए कल 15 रुपे में और अगर आप साथ में छाज लेते तो मिलेगा 20 रुपे में हलो कैसे हो बास नमस्ते बिया क्य अब बड़ा पाव बहुत एच्छा बनाते हैं नहीं मतलत क्या के डालते हैं आप एक वर दिखाएंगे बटटा होता है इसके अंदर हाँ काभी सारा मसाला होता है और यह देख लिए आपने वड़े की टिक्की है यह यह बड़े की तिक्की आपने बड़े देता है नाम ब गाटि मसाला बनता है शिचंग का वनता है यह हरी चत्णी यह रदन्या होता इसमें पोदिना होता है और मिर्ची के साथ गारलिक होता है इसके अंतर यह अपने सौस है को साउस है यह यह इसमें बटर के साथ मनाते है सनल्वली डालते ने यह ऊसे यह ऊधाया काफी बड़ा है खोड़ा है यह नहीं बसह तहीं कर दे चाथ हाली मिर्ची दे लिए मिर्ची बिएंच चाट भी मिर्ची इसके साब प्रफाइब प्रफाइब लगवालों का बड़ा पाऊ और चाच लगवाली है और यह देखें यहां पर मैंने एक चीज देखी उद्वद्वर में कि यहां पर यह बड़ा पाऊ खिलाए आता है चाच के साथ मैं रही चाज भी पिएंगे बड़ा वी खाएंगे और आपको इनका टेस्ट वैसे ज्यादा टेस्ट बतानी जुरूत है नहीं क्योंकि मैंने आपको यहां की पहले भीड़ दिखा दिये और मेरे को तक्रियन 15 मेंट हो चुक है 15 में आप मैं देख चुका हूं कि वहाई कितनी दीवान की इन बड़ा पाऊगी तो सबसे पहले टेस्ट कर गोल वाला पाऊ है और साथ में बड़ा लगा हुआ है अलू का साथ में मिर्ची है चटनी है और सौस है बड़ा पाऊ को टेस्ट काभी जानदार है बज़ेदार है और अमूमन हमारे हैं तो बड़ा पाऊ मिलता है वो मिलता है साम के टाइम में लेकिन यहां पर भीड़ लग जाती है वाई सुबही तक्रिमन 11.30 का टाइम हो रहा है और आप देख सकते हैं कि बड़ा पाऊ खान चलता है और रात तक चलता है मिलते हैं किसी और नाइक बीड़ में गुडबाई